तो भाई लोग आ चुका है मेरे पास एकदम खतरनाक Gaming Phone और भैया अब तो तबाही इतनी मचने वाली है कि क्या ही बताया जाए। तो भाई हम आप लोगों के सामने इसको अनबॉक्स करते हैं। ओ भाई साहब तो ये निकल गया डिब्बा अपना और ये है आर ओ जी फाइव।
हाँ तो भाई लोग यहाँ पे हमारा डिब्बा देख लीजिए पहले बढ़िया थे और उसके बाद भैया हमारे पास है ये आठ एक सौ अट्ठाईस वाली वेरिएंट और हम इसको अनबॉक्स करेंगे अपनी छोटी सी तलवार से। तो भाई लोग ये जो मेरे हाथ में छोटा सा तलवार देख रहे हो, तलवार को कम मत समझना भाई, मर्डर कर सकता है ये। तो भैया हम अभी इस बॉक्स का मर्डर करने वाले हैं। तो इधर से कट लगाते हैं। अरे खुल जा, अरे खुल जा, अरे फट ही नहीं रहे भाई। ओके फट गया। चलो भाई साहब यहाँ पे इसने थोड़ा सा कट लगा दिया है और इतने में मेरा काम बन जाएगा। ये पॉलीथीन हटाएंगे और हमारा डब्बा खुल जाएगा। तो निकालते इसको जल्दी से, निकलना कितना टाइम लगता है। हाँ चलो तो भाई साहब ये रहा मेरा बॉक्स और इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं और थोड़ा सा दूसरे एंगल से देखो भाई आप। ओ भाई साहब, तो भाई साहब क्या ही खतरनाक सा लुक है भाई। वहाँ पे देखो उधर एनिमे का कुछ फोटोज़ दिख रहे हैं, आप लोग देख सकते हो। कुछ कैरेक्टर है जो गेमिंग कुछ कैरेक्टर्स हैं या फिर एनिमे है, एनिमे का कैरेक्टर्स है कुछ, तो उधर लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो। और इस बॉक्स के अंदर क्या है वो हम पहले देख लेते हैं। इस बॉक्स के अंदर क्या है, क्या है भाई इस बॉक्स के अंदर। ओके गाइस, तो ये रहा भाई साहब कवर, काफ़ी खतरनाक कवर। क्रिस थ्री का जो वो कवर था ना, क्रिस जो पहनता था, वही क्रिस वाला कवर एकदम उसी तरह लगता है, वही डिज़ाइन बनाया गया है और काफ़ी प्यारा लगता है भाई साहब। और अंदर क्या है भाई, अंदर कुछ भी हो छोड़ो, अब फ़ोन को निकालते हैं। ओ भाई, ओ भाई काफ़ी ज़्यादा हैवी फ़ोन है भाई। इसको निकालते हैं बाहर एक बार, किधर से निकालते हैं, ओके नीचे से निकालते हैं इसको बाहर। ओ भाई साहब निकलना क्या कर रहा है। ओ भाई क्या ही लुक है भाई, क्या ही खतरनाक किलर लुक है। इसको बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं नीचे क्या है। ओके ओके, तो यहाँ पे हमें मिल चुका है यूएसबी। ओके ये C port to C port है। यहाँ पे C port to C port दिया गया है जो कि हमारे चार्जर में लगेगा, तो काफ़ी अच्छी बात है। एंड चार्जर को निकालते बाहर और ये रहा चार्जर, तो काफ़ी बढ़िया है चार्जर भी। और पता नहीं कितने वोल्ट का है, मुझे दिख नहीं रहा है, बाद में देख के बता दूंगा। बाकी इसको भी रखते हैं साइड में। और ये क्या है भाई, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या दे दिया इन लोगों ने, अब पता नहीं क्या है भाई, आप लोग बताना, शायद बटन वटन है कुछ। तो इसको साइड आउट करते हैं। और यहाँ पे आप लुक देख सकते हो, कुछ कैरेक्टर के लुक है यहाँ पे, जो कि इसका काम है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा इसका क्या काम होने वाला है। सबसे पहले फ़ोन को हाथ में लेते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी फ़ोन है। तो यार जब ये फ़ोन हम लोग यूज़ करते हैं या फिर हाथ में होल्ड करते हैं तो भाई तब फील होता है कि हाँ एक हमने Gaming Phone होल्ड कर रखा है। तो गाइस अभी हम लोग इस फ़ोन को ओपन कर रहे हैं और भाई साहब यहाँ पे देख सकते हो ये ओपन भी हो चुका है। और क्या ही खतरनाक सी लोगो निकल के आ रही है आसूस की।
और अभी देखो यहाँ पीछे वाली जो लोगो है ना वो भी मैं जला के दिखाऊंगा आप लोगों को। पहले फ़ोन को ओपन होने देते हैं और जैसे कि आप देख ही सकते हो एंड इसका एनिमेशन आप देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा प्यारा एनिमेशन है ओपन करने का। और देखते हैं कि कब तक ये ओपन होता है। ओके गाइस, तो यहाँ पे ओपन हो चुका है और यहाँ पे वेलकम लिख के आ चुका है। तो हम लेट्स गो क्लिक करते हैं और यहाँ पे अब उस डिब्बे का काम हमारा लगने वाला है। तो चलो भैया वो डिब्बा को सामने लाते हैं, यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। ओके, जो भी परमिशन है वो दे देते हैं और उसके बाद से इस डिब्बे का अब काम लगने वाला है। आप देखो अब इसका क्या काम है। तो अभी जो मैं स्कैन कराऊंगा उसमें कुछ साउंड इफेक्ट भी है, तो वो भी सुन लो। मैं चुप हो जाता हूँ एक बार और आप लोग ध्यान से सुनो। तो गाइज़ आपने देखा एनिमेशन कितना ज़्यादा खतरनाक था और ऊपर की तरफ जो ट्रिगर दिया था उसी से हम लोग कंट्रोल कर रहे थे। अभी मैं ये लोगो आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ कैसे ये जलता है। तो एक बार मैं लोगो निकाल के दिखाता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लोगो जला दिया है, काफ़ी प्यारा लग रहा है। और आप इसका कलर वलर भी चेंज कर सकते हो, इसमें बहुत सारी सेटिंग्स हैं जैसे कि आप भी देख सकते हो। मैं यहाँ ऊपर से पहले चेंज कर लेता हूँ कुछ इफेक्ट और यहाँ से मैं अपना कलर चेंज कर सकता हूँ, कोई भी कलर रख सकता हूँ। जैसे कि मैंने रेड रखा तो यहाँ पे रेड दिख रहा है एंड यहाँ पे कोई भी कलर मैं चेंज करूँगा पीछे वो कलर चेंज हो जाएगा। ये फीचर मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा। तो ये सब मैं अपने लाइव स्ट्रीम पे यूज़ करूँगा, तो आप लोग जाके फॉलो कर लेना। फेसबुक पेज का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके फॉलो कर सकते हो। एंड आप लोग देख सकते हो भाई क्या ही प्यारा लुक दे रहा है। यहाँ पे देखो मैं कलर चेंज कर रहा हूँ और चेंज होते जा रहा है। एंड भाई बताए तो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है इस फ़ोन को चलाने में। एंड 144 का रिफ्रेश रेट है इस फ़ोन का, तो आप समझ ही सकते हो कितना प्यारा और कितनी फास्ट है। एंड गाइस बस आज के लिए बस इतना ही। एंड अब इसकी गेम प्ले टेस्ट आएगी तो वो ज़रूर देख लेना। मैं वीडियो डाल दूंगा बहुत ही जल्द, मतलब कल डाल दूंगा, एंड वो ज़रूर देख लेना। एंड इसकी ग्राफिक सेटिंग क्या थी और कैसी थी। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।